नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। आज इस वीडियो में हम इस चैप्टर के NCERT क्वेश्चंस कवर करेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, बॉम्बे प्लान के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा बयान सही नहीं है। बॉम्बे प्लान क्या था? 1944 में जो बड़े-बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट मिले थे भारत के, जिन्होंने कि पूंजीवादी व्यवस्था अपनाने की बात कही थी, ठीक है, यही था बॉम्बे प्लान। हमें बताना कि कौन सी बात सही नहीं है। फर्स्ट पॉइंट देखो, यह भारत के आर्थिक भविष्य का एक ब्लूप्रिंट था, ठीक है, बिल्कुल, कि भारत की आगे इकोनॉमी कैसे चलेगी उस बात को लेकर यहाँ पे बातें हुई थी। सेकंड पॉइंट, इसमें उद्योग के ऊपर राज्य के स्वामित्व का समर्थन किया गया था। अब जितने भी बिजनेसमैन होंगे क्या वो इस बात को सपोर्ट करेंगे कि वहाँ पे उनको बिजनेस ना करने दिया जाए, सरकार ही कंट्रोल कर ले? राज्य का स्वामित्व का समर्थन नहीं किया था उन्होंने। उन्होंने तो बल्कि इस चीज़ के लिए मना किया था कि एक स्टेट को ज़्यादा कंट्रोल नहीं करना चाहिए, ठीक है, पूंजीवाद को अपनाना चाहिए। राज्य के स्वामित्व का मतलब होता है साम्यवाद। तो उद्योगों के ऊपर राज्य के स्वामित्व को हटाने की बात की थी, इसीलिए जो ऑप्शन सेकंड है वो गलत है। अगला देख लो क्या है ऑप्शन। इसकी रचना कुछ अग्रणी उद्योगपतियों ने की थी, जैसे टाटा, बिड़ला, ये लोग वहाँ पे मिले थे उस टाइम पे। थर्ड पॉइंट हमारा बिल्कुल ठीक है, बड़े-बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट जो थे, बड़े-बड़े व्यापारी जो थे, उन्होंने मिलकर इस योजना को बनाया था। अगला देखो फोर्थ, इसमें नियोजन के विचार का पुरजोर समर्थन किया गया था। बिल्कुल भाई, प्लानिंग के साथ हम आगे देश को चलाएंगे, इस बात को सपोर्ट किया गया था। तो एक ही चीज़ को सपोर्ट नहीं किया गया, राज्य के स्वामित्व को, बल्कि एक बात कही गई थी कि राज्य का स्वामित्व नहीं होना चाहिए। अब देखो क्वेश्चन नंबर सेकंड, भारत ने शुरुआती दौर में विकास की जो नीति अपनाई उसमें निम्नलिखित में से कौन सा विचार शामिल नहीं है। देखो पहला है नियोजन, प्लानिंग के साथ भारत ने काम किया था ना, 5 ईयर प्लान लागू किए थे ना, तो नियोजन तो था भाई। उसके बाद सेकंड को छोड़ो आप, थर्ड देखो पहले, सहकारी खेती, यानी कि गवर्नमेंट ने बहुत बड़े लेवल पे खेती पे फोकस दिया था। पहली पंचवर्षीय योजना का टारगेट ही क्या था, खेती था। तो फर्स्ट ऑप्शन भी ठीक है, थर्ड ऑप्शन भी ठीक है। फोर्थ है आत्मनिर्भरता, यानी कि सेल्फ डिपेंडेंट होने की बात कही थी, बिल्कुल ठीक बात है ये। भारत ने शुरू से इस चीज़ पे फोकस दिया है कि भारत जो है आत्मनिर्भर देश बन सके। तो तीन ऑप्शन ठीक है, बचा सेकंड, ये वाला गलत है, उदारीकरण। उदारीकरण का मतलब होता है कि गवर्नमेंट जो है वो प्राइवेट कंपनीज़ को, प्राइवेट चीज़ों को बहुत ज़्यादा छूट देती है टैक्स वगैरह में, ठीक है, उन्हें प्रमोट करती है बहुत ज़्यादा, और दूसरे देशों की कंपनियों को भारत में बुलाती है। तो आप देखो, आपने कभी 1990 से पहले दूसरे देशों की कंपनी भारत में देखी है? देखिए कभी 1950 में कंपनी लगी हो बहुत ज़्यादा आके यहाँ पे। तो ये चीज़ हमने अपनाई थी 1990 के बाद, उदारीकरण वाली चीज़, ठीक है। और हमारे यहाँ पे इंडस्ट्री जो सेटअप हुई है वो सारी अधिकतर जो विदेशी कंपनियाँ हैं वो 1990 के बाद ही आई हैं, ठीक है। तो उदारीकरण की चीज़ हमने आज़ादी के टाइम पे नहीं अपनाई थी, ये हमने बाद में अपनाई थी 1990 के बाद। 1991 में जो आर्थिक प्लान हम लेकर आए थे, इकोनॉमिक जो प्लान हम लेकर आए थे, उसके बाद भारत में उदारीकरण को अपनाया गया था। अब देखो आप थर्ड क्वेश्चन, भारत में नियोजित अर्थव्यवस्था चलाने का विचार ग्रहण किया गया है, यानी जो हम 5 ईयर प्लान लागू करते थे वो हमने कहाँ से जो है वो चीज़ सीखी है। देखो फर्स्ट ऑप्शन है बॉम्बे प्लान से, ठीक है, बॉम्बे प्लान में भी देखो ये बात कही गई थी कि हमें नियोजित तरीके से काम करना चाहिए और पूंजीवाद को सपोर्ट करना चाहिए। दूसरा है सोवियत खेमे के देशों के अनुभवों से, सोवियत संघ ने फाइव ईयर प्लान अपनाया था तो वहाँ से भी हमने सीखी ये चीज़, उनसे ही हमने देखा था, ठीक है, उनके ही आदर्शों पर हम चले थे। तो अभी तक हमें दोनों बात सही लगी। बॉम्बे प्लान में भी हमें ये बात देखने को मिली थी कि हमें प्लानिंग के साथ काम करना चाहिए और सोवियत संघ से तो हमने फाइव ईयर प्लान सीखे ही थे। आगे देख लो अब समाज के बारे में गांधीवादी विचार से, अब गांधी की थिंकिंग की वजह से। अब अगला देखो किसान संगठनों की मांगों से। तो अब इसमें देखना है हमें कि हमें किस किस जो पॉइंट है उससे हमने प्लानिंग के साथ काम किया। देखो पहले दो तो बिल्कुल ठीक है, अब देखो तीसरा जो है गांधी भी यही कहते थे कि हमें जो है आगे प्लानिंग के साथ काम करना चाहिए, तो गांधीवादी विचारों में भी क्या दिखती है हमें, नियोजन की झलक दिखती है। उसके बाद किसान संगठनों की मांग से, किसानों ने भी बहुत कहा था कि हमें भी गवर्नमेंट की हेल्प मिलनी चाहिए, गवर्नमेंट जो प्लान लागू करती है, तो किसानों ने भी आर्थिक नियोजन की बात की थी। तो फाइव ईयर प्लान जो हमने लागू किए उसमें सभी लोगों का योगदान था, इसीलिए इसमें चार ऑप्शन ठीक होंगे। तो ऑप्शन में देख लेते हैं। अब फर्स्ट में कहा है ख और ग, नहीं इसमें चारों ठीक हैं, तो हाँ ये रहा ऑल ऑफ these, जो फोर्थ ऑप्शन है ऑल ऑफ these, ये इसका सही आंसर है। ठीक है, चारों चीज़ों से हमारी नियोजन वाली अर्थव्यवस्था जो है वो प्रभावित हुई थी। अगला क्वेश्चन देखो आप, मैच द फॉलोइंग करना है हमें। पहला है चरण सिंह, ये एक किसान नेता है तो इसको थर्ड से मैच करेंगे। पीसी महालनोबिस, ये सेकंड जो फाइव ईयर प्लान था उसके कर्ता धर्ता हैं, इन्होंने इंडस्ट्रीज़ पर फोकस किया था, तो इस इनको फर्स्ट से हम मैच करेंगे औद्योगिकरण। तीसरा है बिहार का अकाल, इसको हम मैच करेंगे सेकंड से, जोनिंग से। जोनिंग एक प्लानिंग का ही मॉडल था, ठीक है, जिसमें कि बिहार में जो प्रॉब्लम हुई थी, अकाल वगैरह पड़े थे, बाढ़ वगैरह आई थी, उन समस्याओं से निपटने की कोशिश की थी। उसके बाद है फोर्थ वर्गीस कुरियन। वर्गीस कुरियन को कहा जाता है मिल्क मैन ऑफ इंडिया, क्योंकि इन्होंने भारत में श्वेत क्रांति चलाई थी और इन्होंने डेयरी की शुरुआत की थी भारत में, तो सहकारी डेयरी से मैच कर देंगे हम वर्गीस कुरियन को। अब देखो आप फिफ्थ क्वेश्चन, आज़ादी के समय विकास के सवाल पर प्रमुख मुद्दे क्या थे या प्रमुख मतभेद क्या थे? क्या इन मतभेदों को सुलझा लिया गया था? जब हम आज़ाद हुए तो विकास करने में क्या क्या दिक्कत आई, वही पूछ रहे हैं। ठीक है, तो क्या मुद्दे थे मेन। पहला देखो अब, आज़ादी के समय विकास के सवाल पर प्रमुख मतभेद कायम था। विकास के संबंध में मुख्य मुद्दा यह था कि विकास के लिए कौन सा मॉडल अपनाया जाए, यानी कि डेवलपमेंट करनी तो है पर किस तरीके से की जाए, रूस की तरह साम्यवादी तरीके से की जाए या अमेरिका की तरह पूंजीवादी तरीके से की जाए। विकास का पूंजीवादी मॉडल या विकास का साम्यवादी मॉडल, वही बात है कि किस तरीके से भाई हम जो है वो क्या करें, हम किस तरीके को अपनाएं हम।
पूंजीवादी मॉडल के समर्थक देश के औद्योगिकरण पर अधिक बल दे रहे थे, जबकि साम्यवादी मॉडल के समर्थक कृषि के विकास पर एवं ग्रामीण क्षेत्र की गरीबी को दूर करना आवश्यक समझते थे। ठीक है, पूंजीवादी वाले कहते थे कि हमें इंडस्ट्रीज़ पर फोकस करना चाहिए तभी हम डेवलप हो पाएंगे, और साम्यवादी कह रहे थे हमें खेती पर और गरीब किसानों पर फोकस करना चाहिए। इन परिस्थितियों में सरकार दुविधा में पड़ गई कि विकास का कौन सा मॉडल अपनाया जाए, परंतु आपसी बातचीत तथा सहमति के बीच का रास्ता अपनाते हुए मिश्रित अर्थव्यवस्था को अपनाया गया। यानी कि बीच का रास्ता निकाला गया, ना तो पूंजीवादी ही सारी चीज़ें बनाई गई, ना ही सारी चीज़ें साम्यवादी बनाई गई, दोनों का मिश्रण कर लिया गया। जिस चीज़ में जिसकी ज़रूरत थी वैसी ही नीतियाँ अपनाई गई। तो हमने खेती पे भी फोकस किया, इंडस्ट्रीज़ पे भी फोकस किया। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आपसे पूछा गया है कई बार कि आज़ादी के बाद भारत ने कौन सा मॉडल अपनाया, जो विकास किया गया उसमें क्या-क्या मेन मतभेद था। तो यही मतभेद था, यही दिक्कत थी कि साम्यवाद को अपनाए या पूंजीवाद को अपनाए। तो हमने कौन सी अपना ली, मिश्रित अपना ली। अब देखो आप अगला क्वेश्चन, पहली पंचवर्षीय योजना का किस चीज़ पर सबसे ज़्यादा जोर था? दूसरी पंचवर्षीय योजना पहली से किन अर्थों में अलग थी? देखो मैंने आपको जब चैप्टर पढ़ाया तो मैंने आपको सारा पूरा का पूरा ये समझाया था कि हमने कैसे कैसे पंचवर्षीय योजनाएं अपनाई, किस वाली योजना में किस चीज़ पर फोकस किया गया। तो अगर किसी बच्चे ने वो वीडियोस नहीं देखी हैं तो चैप्टर वाली वीडियोस को आप ज़रूर देखो, बिल्कुल एनिमेटेड तरीके से सारी चीज़ें मैंने आपको अच्छे से समझाई हैं। अब सिक्स्थ क्वेश्चन देखो, पहली पंचवर्षीय योजना में कृषि क्षेत्र पर अधिक जोर दिया गया था। हमने क्या पढ़ा था, पहली पे फोकस था किस चीज़ का, खेती का। तो पहली वाली योजना में हमने खेती पर ही फोकस किया, क्योंकि भारत के विभाजन का सबसे बुरा प्रभाव कृषि पर ही पड़ा था, यानी सबसे ज़्यादा दिक्कत किस क्षेत्र में हुई थी, खेती में ही हुई थी। अतः प्रथम पंचवर्षीय योजना में कृषि के विकास को सर्वाधिक महत्व दिया गया, तो पहली वाली में खेती पर फोकस किया गया। प्रथम पंचवर्षीय एवं दूसरी पंचवर्षीय योजना में प्रमुख अंतर यह था कि जहां प्रथम पंचवर्षीय योजना में कृषि क्षेत्र पर जोर दिया गया, वहीं दूसरी में भारी उद्योग के विकास पर, यानी कि बड़ी-बड़ी इंडस्ट्रीज़ को सेटअप करने पर फोकस किया गया। अब देखो आप अगला क्वेश्चन, हरित क्रांति। ये क्वेश्चन मैंने अगली वीडियोस में करा रखा है, जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वाली वीडियो आएगी उसमें मैंने बड़ा वाला क्वेश्चन ये करा रखा है हरित क्रांति, तो हम इसको यहाँ पे नहीं पढ़ेंगे। अब देखो एट्थ क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी, पर बातें वही हैं जो हमने अब तक पढ़ ली हैं कि खेती को अपनाए या इंडस्ट्रीज़ को अपनाए, वही ये क्वेश्चन है बिल्कुल। देखो सेकंड पंचवर्षीय योजना के दौरान जो जो प्रॉब्लम हुई थी हमें, वो हमें इस क्वेश्चन में पता होनी चाहिए। तो दूसरी पंचवर्षीय योजना के दौरान औद्योगिक विकास बनाम कृषि विकास का विवाद चला। बनाम का मतलब है वर्सेस, तो इंडस्ट्रीज डेवलपमेंट की जाए वर्सेस एग्रीकल्चर को डेवलप किया जाए, यानी खेती को आगे बढ़ाया जाए या इंडस्ट्रीज़ को आगे बढ़ाया जाए, यही विवाद था दूसरी पंचवर्षीय योजना में। ठीक है, कन्फ्यूजन में था सारा देश कि किस चीज़ पर पैसा लगाया जाए अब की बार। इस विवाद में क्या क्या तर्क दिए गए थे वो हमें बताने हैं। देखो पहली पंचवर्षीय योजना में कृषि क्षेत्र पर अधिक जोर दिया गया। हम सभी को पता है पहली में तो फोकस किस पे किया था हमने, खेती पे, सारा पैसा खेती से जुड़ी हुई चीज़ों पर लगाया था। आगे देखो, क्योंकि भारत के विभाजन का सबसे बुरा प्रभाव कृषि पर पड़ा था, यानी खेती सबसे ज़्यादा बर्बाद हुई थी, इसीलिए खेती पर हमने पहले में फोकस किया।
अतः पंचवर्षीय योजना में कृषि के विकास को सर्वाधिक महत्व दिया गया। प्रथम एवं दूसरी पंचवर्षीय योजना में प्रमुख अंतर यह था कि प्रथम में हमें कृषि क्षेत्र पर जोर दिया गया, वहीं दूसरी में भारी उद्योगों के विकास पर जोर दिया गया। आलोचकों का मत था कि नियोजित ढंग से कृषि को पीछे धकेलने के प्रयास किए जा रहे हैं। अब जब सेकंड वाली लागू की गई जिसमें इंडस्ट्रीज़ पर फोकस किया गया, तो अब आइए यहाँ पे पहली लाइन मेन कि आलोचकों ने कहा कि जो ये हम अब इंडस्ट्रीज़ को ज़्यादा सेटअप कर रहे हैं ना, तो हम अपनी खेती को पीछे धकेलने के काम कर रहे हैं। इन योजनाओं में औद्योगिकरण पर बल देने के कारण कृषि एवं ग्रामीण क्षेत्रों को क्षति पहुंचाई गई थी। जैसे देखो इंडस्ट्रीज सेटअप होंगी तो गांव वाले एरिया तो बर्बाद होंगे ही, क्योंकि वहाँ पे फैक्ट्री लगेगी, बहुत सारा वहाँ से रॉ मटेरियल लिया जाएगा। तो इंडस्ट्री जब सेटअप हुई तो लोगों, कुछ लोगों ने इसका विरोध भी किया था, ठीक है। जो भी कट्टर साम्यवादी लोग थे उन सभी ने इसका विरोध किया था। उन्होंने कहा था कि इससे गांवों को और खेती को नुकसान पहुंचेगा। इस विषय में योजना आयोग के सदस्य और प्रसिद्ध गांधीवादी अर्थशास्त्री जे सी कुमारप्पा ने अपनी पुस्तक इकोनॉमी ऑफ परमानेंस में एक वैकल्पिक योजना का प्रारूप प्रस्तुत किया, जिसमें उन्होंने ग्रामीण औद्योगिकरण पर अधिक बल दिया। अगर इंडस्ट्रीज़ पर गवर्नमेंट ज़्यादा फोकस करेगी तो क्या होगा, इससे गांव के लोगों को दिक्कत होगी, उनका विकास नहीं हो पाएगा। तो कुमारप्पा ने एक नई चीज़ बताई कि हमें क्या करना चाहिए, हमें ग्रामीण औद्योगिकरण पर बल देना चाहिए, यानी कि ग्रामीण एरिया जो है वहाँ पे इंडस्ट्रीज़ डेवलप करनी चाहिए ताकि वहाँ के लोगों को रोज़गार मिल सके, ठीक है, और वहाँ पे विकास हो सके। इसी तरह चौधरी चरण सिंह, जो कि एक वरिष्ठ कांग्रेसी नेता थे, ने योजना के अंतर्गत कृषि को सर्वोच्च प्राथमिकता देने की जोरदार वकालत की। अब चौधरी चरण सिंह जो है किसान नेता थे, उन्होंने कहा था कि जो है हमें खेती पर ही फोकस करना चाहिए। किस समय की ये बात है? ये बात है 1956 के बाद की। तो जब सेकंड योजना बना रहे थे, सेकंड प्लान बना रहे थे हम, तो लड़ाइयाँ हुई, विवाद हुए, अलग-अलग लोगों के अलग-अलग विचार थे। साम्यवादी सिर्फ साम्यवाद की बात कर रहे थे, ठीक है, पूंजीवादी इंडस्ट्रीज़ को बढ़ाने की बात कर रहे थे। तो दोनों ही बातें अपनी अपनी जगह सही थी। अगर हम इंडस्ट्रीज़ पर फोकस ना करते तो हम उस एरिया में पिछड़ जाते, अगर हम भारत की गरीबी और गाँवों पर फोकस नहीं करते तो गरीबों का भला नहीं हो पाता। तो दोनों ही चीज़ों को साथ लेकर चलना बहुत ज़रूरी था, ठीक है। तो यहाँ पे दो आदमियों के नाम आए हैं, एक तो है कुमारप्पा जो कह रहे हैं कि हमें ग्रामीण औद्योगिकरण पर बल देना चाहिए, यानी कि गांव में इंडस्ट्री सेटअप करनी चाहिए। दूसरे आए हैं चौधरी चरण सिंह, चरण सिंह कहते हैं हमें सिर्फ और सिर्फ खेती पर फोकस करना चाहिए। अलग-अलग लोगों के अलग-अलग विचार थे। उन्होंने यह विचार प्रकट किया कि शहरी और औद्योगिक वर्ग को लाभ पहुंचाने के उद्देश्य से ही द्वितीय एवं तृतीय पंचवर्षीय योजनाओं का निर्माण किया गया है, जिसकी कीमत ग्रामीण जनता और कृषकों को चुकानी पड़ेगी। हमने पढ़ा था कि सेकंड वाली में इंडस्ट्रीज़ पर फोकस किया गया, इसका विरोध किया था चौधरी चरण सिंह ने। उन्होंने कहा था कि इससे जो है शहर तो डेवलप हो जाएंगे, इंडस्ट्रीज़ तो डेवलप हो जाएंगी, पर गांव के जो लोग हैं, ग्रामीण किसान जो है, उसका भला नहीं हो पाएगा। ये तो थे साम्यवादियों के विचार जो कह रहे हैं कि हमें गांव पर फोकस करना चाहिए, इंडस्ट्रीज़ पर नहीं। जब सेकंड योजना बना रहे थे तो ये दो लड़ाइयाँ चली थी कि किस चीज़ को अपनाएं हम।
आगे देखो, अब इसके विपरीत औद्योगिकरण के समर्थकों का मत था कि औद्योगिक उत्पादन में वृद्धि दर को तेज किए बिना भारत में विद्यमान गरीबी और बेरोजगारी को दूर नहीं किया जा सकता। जो बड़े-बड़े बिजनेसमैन थे, इंडस्ट्रियलिस्ट थे, उन्होंने कहा कि अगर हम इंडस्ट्रीज़ को डेवलप नहीं करेंगे तो भारत में गरीबी ऐसे ही बनी रहेगी और भारत की बेरोजगारी को दूर नहीं किया जा सकेगा। तो मैंने भी आपको बताया दोनों की बात बिल्कुल ठीक है भाई, पर आपस में विवाद हो रहा है दोनों में। इन विचारकों ने औद्योगिकरण को कृषि की अपेक्षा सर्वोच्च प्राथमिकता देने की नीति को निम्नलिखित आधारों पर उचित ठहराया। यानी इन्होंने कुछ बातें कही कि इंडस्ट्रीज़ पर ज़्यादा फोकस करना ज़रूरी है, ठीक है। अब देखें क्या क्या बातें इन्होंने कही। पहली बात, राष्ट्रीय आय एवं प्रति व्यक्ति आय में तीव्र वृद्धि के लिए औद्योगिक विकास आवश्यक है। यानी कि अगर देश की इनकम बढ़ानी है, यानी कि राष्ट्रीय आय बढ़ानी है और हर आदमी की आय अगर हमें बढ़ानी है तो हमें क्या करना होगा, देश में इंडस्ट्रीज़ को सेटअप करना होगा। ये बात कही सपोर्ट में थे जो, जो भी पूंजीवादी लोग थे, जो भी चाहते थे इंडस्ट्रीज सेटअप हो, उन्होंने कहा अगर इंडस्ट्रीज सेटअप होंगी तो देश की इकोनॉमी अच्छी होगी, हर एक चीज़ में बढ़ोतरी होगी, हमारी नेशनल जो जीडीपी है वो बढ़ेगी और लोगों के पास पैसा आएगा। सेकंड, कृषि की तुलना में औद्योगिक विकास की दर अधिक तीव्र है। उन्होंने कहा कि अगर हम सारा पैसा खेती में लगाएंगे, उससे ज़्यादा अगर हम इंडस्ट्रीज़ पर फोकस करेंगे ना, तो इंडस्ट्रीज़ डेवलप होने की जो ग्रोथ होती है वो बहुत स्पीड में होती है। तो इसीलिए औद्योगिक विकास जो है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और हमें स्पीड से करना चाहिए। तीसरा पॉइंट, औद्योगिक वस्तुओं की मांग को आय लोचन बहुत अधिक है और निर्मित वस्तुओं में निर्यात के अवसर अधिक मात्रा में उपलब्ध हो सकते हैं। ये कह रहे हैं जो तैयार चीज़ होती है यानी रेडीमेड चीज़ होती है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आज के टाइम पे, ठीक है। तो हमें जो है अधिक मात्रा में निर्यात पर फोकस करना चाहिए, यानी कि भारत में चीज़ों का प्रोडक्शन करना चाहिए और उसे विदेशों में भेजना चाहिए ताकि हमारे पास पैसा आए। तो ये तीसरा पॉइंट कह रहा है कि हमें चीज़ों को यहाँ पे डेवलप करके बाहर भेजना चाहिए, तो इंडस्ट्रीज़ का सेटअप होना बहुत ज़रूरी है। फोर्थ पॉइंट, विदेशी निवेशक कृषि की अपेक्षा उद्योगों में निवेश को प्राथमिकता देते हैं। यानी जो विदेश हैं, दूसरे देश हैं या बाहर के इन्वेस्टर्स हैं, वो खेती पर पैसा लगाने की बजाय भारत में इंडस्ट्रीज़ पर पैसा लगाने पे फोकस देंगे, इसीलिए हमें इंडस्ट्रीज़ पर ज़्यादा फोकस करना चाहिए। फिफ्थ पॉइंट, भारत में विद्यमान गरीबी और बेरोजगारी को दूर करने में औद्योगिकरण महत्वपूर्ण भूमिका अदा कर सकती है। बिल्कुल सही बात की उन्होंने कि अगर यहाँ पे इंडस्ट्रीज सेटअप होंगी तो यहाँ की गरीबी भी मिट जाएगी और बेरोजगारी भी मिट जाएगी। सिक्स पॉइंट, कृषि के क्षेत्र में हम अभी आत्मनिर्भर नहीं हैं, अभी हम अपनी आवश्यकता के लिए ही अनाज उत्पन्न नहीं कर पाते, तो विदेशों में खाद्यान्न का निर्यात करके कैसे विदेशी मुद्रा अर्जित करेंगे। इंडस्ट्रीज़ के सपोर्ट वाले लोगों ने कहा, जो कि पूंजीवाद के समर्थन में थे, कि हमारी खेती इतनी डेवलप नहीं है, हम यहाँ पे अपने लिए तो अभी अनाज नहीं उपजा पाते, क्योंकि उस टाइम पे खेती मानसून पर डिपेंड थी, कोई इरिगेशन फैसिलिटी नहीं थी, ज़्यादा बड़ी चीज़ें नहीं थी।
तो ऐसे कैसे हो सकता है कि विदेशी मुद्रा हम भारत में ले आएंगे, इतना ज़्यादा प्रोडक्शन हम कर लेंगे कि हम यहाँ से चीज़ें बाहर भेजने लगेंगे, यहाँ से गेहूँ भेजने लगेंगे। तो शुरू में हमारी हालत बहुत ख़राब थी। तो जो बड़े-बड़े उद्योगपति थे उन्होंने यही कहा कि हमें जो है पूंजीवाद पर फोकस करना चाहिए, इंडस्ट्रीज़ पर फोकस करना चाहिए, जिसकी वजह से क्या हो सके, बाहर की करेंसी भारत में आ सके। ठीक है, खेती से ये काम नहीं हो पाएगा, खेती अभी हमारी इतनी डेवलप नहीं है, तो फ़ौरन मुद्रा का आना बहुत ज़रूरी है हमारे यहाँ पे। ये बात कह रहे थे कौन, जो कि औद्योगिकरण के समर्थन में थे। और जो साम्यवाद और किसानों के समर्थन में थे वो ये कह रहे थे कि इससे गांव पिछड़ जाएंगे, आम लोग, गरीब लोग जो है उनके साथ अच्छा नहीं होगा। तो ये दो विवाद चले थे सेकंड पंचवर्षीय योजना में। इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है, आप अच्छे से इसको याद कर लेना। देखो, जब हम आज़ाद हुए थे तो हमने क्या किया था, अपनी जो इकोनॉमी है उस पर सरकार का थोड़ा कंट्रोल रखा था, क्योंकि उस टाइम की सिचुएशन उसी हिसाब की थी। फिर आगे चलकर क्या हुआ था, 1990 के दशक में भारत में इकोनॉमिक क्राइसिस आ गया था, यानी कि आर्थिक संकट आ गया था। और 1991 में हम नई पॉलिसी लेके आए थे, ठीक है, और उसमें हमने क्या किया था, चीज़ों को प्राइवेट कर दिया था बहुत तगड़े तरीके से। उदारीकरण की नीति हमने अपनाई थी, जिसे कि हम बोलते हैं एलपीजी। उसमें कि तीन चीज़ें अपनाई थी हमने, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन, एलपीजी। तो ये तीनों चीज़ें हमने अपनाई 1991 के बाद। तो इस क्वेश्चन में हमसे यही कह रहे हैं कि अगर हम इन चीज़ों को पहले ही अपना लेते, आज़ादी के टाइम पे ही 1947 में ही, तो क्या हमारा इससे अच्छा विकास हो सकता था। इसमें अपने पक्ष और विपक्ष को बताना है। इसमें आपकी सोच के ऊपर ये क्वेश्चन बेस्ड है, आपको जैसा अच्छा लगे आप वैसा इसका आंसर लिख सकते हो। ठीक है, कि सोचना आपको कि अगर भाई कैसा होता अगर हम शुरू से इस चीज़ को अपनाते तो, ठीक है, तो हम देखेंगे कि सिचुएशन कैसी थी और उस हिसाब से सब कुछ करना ज़रूरी था, क्योंकि इतने बड़े-बड़े नेता थे, इतने बड़े-बड़े अर्थशास्त्री बैठे थे, इतने बड़े-बड़े ऑफिसर्स थे जिन्होंने हमारी नीतियों को डिज़ाइन किया, उन्होंने बिना सोचे समझे तो डिज़ाइन किया नहीं होगा। इतनी सारी मीटिंग्स होती थी, तो बड़े सोच समझ के ही हमने सारी चीज़ें की थी। तो देखते हैं अब क्वेश्चन में क्या लिखा हुआ है। अर्थव्यवस्था में राज्य की भूमिका पर जोर देकर भारतीय नीति निर्माताओं ने गलती की। ये कह रहे हैं कि जो स्टेट का कंट्रोल रहा उस चीज़ से भारत के नीति निर्माताओं ने गलती कर दी भाई। अगर शुरुआत से ही हम निजी क्षेत्र को खुली छूट दी जाती तो भारत का विकास कहीं ज़्यादा बेहतर तरीके से होता। ठीक है, अगर शुरू से ही प्राइवेट चीज़ों को ज़्यादा फोकस किया जाता तो और ज़्यादा डेवलप हम होते। यह है एक पूंजीवादी विचार। तो इस विचार के पक्ष में हमें बात बतानी है। देखो अब क्या है, आज़ादी के समय अर्थव्यवस्था पर राज्य की भूमिका पर अधिक जोर दिया गया था, अर्थात आर्थिक गतिविधियों को राज्य नियंत्रित करता था, यानी कि हमारी सरकार का कंट्रोल उसके ऊपर होता था।
अतः कई विद्वानों द्वारा यह तर्क दिया जाता है कि भारत को शुरुआत में ही निजी क्षेत्र को खुली छूट दी जानी चाहिए थी। ठीक है, शुरू में ही हमें इंडस्ट्रीज़ पर फोकस करना चाहिए था और सबको खुली छूट देनी चाहिए थी। परंतु इस कथन से सहमत नहीं हुआ जा सकता, क्योंकि आज़ादी के समय देश की आर्थिक व सामाजिक परिस्थितियाँ ऐसी नहीं थी कि सरकार निजी क्षेत्र को खुली छूट दे सके। अब गरीबी थी, भुखमरी थी, अकाल पड़ता था, लोग भूखे मर रहे थे। ऐसी सिचुएशन में आप इंडस्ट्रीज़ पर फोकस कैसे कर सकते हो? पहले तो लोगों को रोटी खिलाओगे, अकाल से बाहर निकालोगे। तो ये है मेन बात कि चीज़ें तो हमें भी करनी आती हैं सारी, पर देश की हालत वैसी नहीं थी। देश की हालत बहुत ख़राब थी, गरीबी थी, बहुत सालों तक हमने खेती पर फोकस करके, हमारे पास कुछ भी नहीं था उस टाइम पे। तो इन सभी चीज़ों पे हमने फोकस करके पहले तो देश को इस लायक बनाया कि इंडस्ट्री सेटअप की जा सके। तो पहली चीज़ होती है भूख, भूख को मिटाना। तो देश ने शुरू में वही काम किया, खेती पे फोकस किया, गरीब लोगों की भलाई की बात की, ठीक है। इसीलिए थोड़ा सा झुकाव जो है हमारे शुरू वाले नेताओं का, जिसमें कि पंडित नेहरू भी हैं, इंदिरा गांधी भी है, वो साम्यवाद की तरफ रहा। साम्यवाद में क्या होता है, गरीब लोगों की भलाई की बातें होती हैं। तो इन दोनों ही नेताओं ने, ठीक है, यानी शुरू के जितने भी नेता थे, लाल बहादुर शास्त्री जी भी थे, इन सभी नेताओं ने थोड़ा सा साम्यवाद को सपोर्ट किया, क्योंकि गरीब लोगों की भलाई करना उस समय पे सबसे ज़्यादा ज़रूरी काम था सरकार के लिए। इंडस्ट्रीज़ तो बाद में भी सेटअप करी जा सकती थी। तो यही हुआ कि सिचुएशन ऐसी थी कि हम शुरू से ही ये चीज़ें नहीं कर पाए। तो भारतीय नीति निर्माताओं ने कोई गलती नहीं की है। उस समय कृषि क्षेत्र के विकास का कार्यक्रम सर्वप्रथम था तथा कृषि क्षेत्र का विकास राज्य के नियंत्रणाधीन ही अधिक अच्छे ढंग से हो सकता है। यानी उस टाइम पे सबसे ज़्यादा फोकस हमें खेती पर करना ज़रूरी था और ये चीज़ सरकार के कंट्रोल में ही अच्छे तरीके से हो सकती है। तो बिल्कुल सिंपल सी बात है कि हम भी जानते हैं अर्थव्यवस्था को प्राइवेट करना, हम भी इंडस्ट्री सेटअप कर सकते थे, पर भारत की सिचुएशन ही नहीं थी, इतने बुरे हाल थे उस टाइम पे, कुछ भी नहीं था, कोई सिंचाई सुविधा नहीं थी, कुछ भी देश में नहीं था। तो इस वजह से हालातों के हिसाब से हमने इस योजना को अपनाया, खेती पर फोकस दिया, ठीक है, और बाद में चलकर हमने प्राइवेटाइजेशन किया चीज़ों का। समझ गए? तो ये चीज़ें हमें समझ कर करने वाली होती हैं कुछ। तो हमारे इसमें सारे क्वेश्चन कवर हो गए हैं, जो भी इंपॉर्टेंट थे हमने सारे क्वेश्चन पढ़ लिए हैं वो। अगर आपको वीडियोज़ अच्छी लग रही हैं, वीडियोज़ को आप लाइक करो, चैनल को आप सब्सक्राइब करो और अपने सभी दोस्तों तक इसे शेयर ज़रूर करो।